हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 23 फरवरी के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है माघ का, तिथि शुक्ल पक्ष की एकादशी की तिथि है, सोमवार का दिन है, नक्षत्र आद्रा, योग है आयुष्मान और कर्ण है विष्टि। और अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो जया एकादशी का पर्व आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार धंधे में लाभ और नौकरी में आय में वृद्धि के योग आपके लिए बनते हैं। ओम कृतने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और प्रॉपर्टी या शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में स्थितियां आपके लिए चुनौतीपूर्ण हो सकती हैं। नौकरी की व्यवस्था में उन्नति या वेतन का वेतन वृद्धि का मामला आज रुक सकता है या टल सकता है। ओम कैवल्य सुखदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और दिल की बात हर किसी से चर्चा करने से आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार में आकस्मिक धन लाभ और नौकरी में तरक्की के योग आपके लिए दिखते हैं। ओम गजाननाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और आलस्य को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा। कार्यभार की अधिकता से परिश्रम आपको आज अधिक करना पड़ सकता है। ओम गणेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा करने से आपको बचना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में छोटी छोटी परेशानियों का सामना आज आपको करना पड़ सकता है। ओम गतिने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और संध्या काल में अध्ययन करने से आपको बचना होगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यभार की अधिकता रहेगी और कार्यक्षेत्र में पहले से कहीं अधिक मेहनत करने के योग आज आपके लिए दिखते हैं। ओम गुणातीताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और रात्रि काल में बाग बगीचे में जाने से आपको बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार व्यवसाय धंधा मध्यम रहेगा और कार्यक्षेत्र में कुछ बाधाएं आ जाएंगी जिसके चलते बनता काम भी बिगड़ जाए, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। तो इस कष्ट से बचने के लिए, इस समस्या से, बाधा विघ्न से बचने के लिए ओम ग्रहपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा में लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यावसायिक गतिविधियों में प्रगति होगी और धन लाभ की स्थिति रहेगी। ओम गौरी पुत्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और दिन में शयन करने से आपको बचना चाहिए। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से स्थिति मजबूत कही जा सकती है, लेकिन पारिवारिक समस्याएं बनी रहेंगी। ओम चक्रिणे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी में करें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा और धन लाभ की स्थिति रहेगी। ओम चंडाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और भूखे पेट घर से निकलने से आपको बचना चाहिए।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार धंधा अच्छा चलेगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, पैतृक संपत्ति से बड़ा लाभ मिल जाए ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। ओम चतुराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी वृद्ध व्यक्ति का अनादर अपमान करने से बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन मिले जुले प्रभाव लेकर के आएगा। व्यापार में लाभ मिलेगा, कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा, कार्य में सफलता की स्थिति दिखती है, लेकिन अनावश्यक खर्च होने से आर्थिक पक्ष थोड़ा कमजोर हो सकता है। ओम कांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और मानसिक तनाव और थकान को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपके बोलने के तरीके से, आपके बोल से, आपके शब्द से, आपके बात करने के तरीके से आपके व्यक्तित्व, आपकी पर्सनालिटी की पोल खुल जाती है। आपका जो बात करने का तरीका है वो आपके चरित्र, आपके व्यक्तित्व, आपकी पर्सनालिटी के बारे में बहुत सारी बातें, बहुत सारे राज बताता है। आइए जानते हैं कैसे आप किसी की बात करने के तरीके से उसके व्यक्तित्व को समझ सकते हैं। जिस प्रकार हर व्यक्ति की शक्ल सूरत एक जैसी नहीं होती, उसी प्रकार वाणी में भी समानता नहीं होती। किसी की आवाज़ भारी होती है तो किसी की आवाज़ बहुत पतली होती है, किसी की आवाज़ को सुनकर के बार बार सुनने की इच्छा होती है तो किसी की आवाज़ को सुनकर के कान बंद कर लेने का मन करता है। समुद्र विज्ञान में अंग लक्षण से किसी व्यक्ति के स्वभाव और गुणों को जानने का तरीका बताया गया है। इसी विज्ञान में बताया गया है कि किसी की आवाज़ सुनकर के आप उस व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में, उसकी पर्सनालिटी के बारे में बहुत कुछ जानकारी कर सकते हैं। समुद्र शास्त्र के अनुसार जो लोग बोलते समय बीच-बीच में अटकते हैं उनमें आत्मविश्वास की कमी होती है। ऐसे लोग कभी-कभी छोटी-छोटी बातों पर भी उग्र हो जाते हैं। कई बार इनका निर्णय दूसरों से भी प्रभावित होता है। इसके विपरीत जो व्यक्ति अपनी बातों को स्पष्ट और साफ शब्दों में कहता है वह आत्मविश्वास से भरपूर होता है। ऐसे लोग जल्दी किसी के प्रभाव में नहीं आते। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो साफ और स्पष्ट बोलते हैं लेकिन किसी शब्द पर अधिक जोर देते हैं। इस प्रकार बोलने वाले व्यक्ति में दिखावा करने की प्रवृत्ति होती है। यह हर चीज़ को बढ़ा चढ़ा करके बोलते हैं। जो लोग जल्दी जल्दी बोलते हैं उनके विषय में माना जाता है कि इन्हें लगता है कि सामने वाला व्यक्ति इनकी ओर ध्यान नहीं दे रहा है, इसीलिए अपनी बात जल्दी से जल्दी वो रख करके बात समाप्त कर देना चाहते हैं। ऐसे लोगों में गंभीरता की कमी होती है। इस तरीके से बोलने वाले लोग बहुत उतावले माने गए हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके शब्द बोलते समय टूटते हैं, वाणी बहुत ही कर्कश होती है और शब्द बहुत साफ, बहुत क्लियर नहीं होते। इनके विषय में कहा जाता है कि ये अपने लक्ष्य के प्रति बहुत गंभीर नहीं होते, किसी बात पर तुनक कर वाद विवाद में उलझ जाते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में सुख दुख धूप छांव की तरह बना रहता है।
जिन लोगों की वाणी गंभीर होती है वह शांत स्वभाव के होते हैं, जल्दी किसी उग्र किसी बात पर वो उग्र नहीं होते। ऐसे लोगों में मैनेजमेंट की योग्यता बहुत अधिक होती है। समाज और परिवार में इनकी स्थिति बहुत मजबूत होती है। ऐसे लोग जहां भी होते हैं इन्हें आदर मिलता है, इनका सम्मान सत्कार जो है समाज में होता रहता है। इनकी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि भी समय समय पर होती रहती है अपने वाणी और अपने व्यवहार के कारण। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।